हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं Senpai Network और आज हम फिर से बात करने जा रहे हैं एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर। तो हम में से सब के सब विदाउट अ डाउट बचपन से एनिमे देखते आ रहे हैं। हमारे यहाँ इंडिया में सारे करंट एनिमे फैंस ने कोई एक हिंदी एनिमे देख के करियर शुरू किया है। किसी ने या तो शुरू किया है पोकेमॉन से, किसी ने या तो शुरू किया है ड्रैगन बॉल जी से, और शिनचैन और डोरेमोन तो सभी ने देखा है। उसके बाद ऑब्वियसली बहुत साल बाद आके हमारा मुलाकात ओरिजिनली एनिमे के साथ हुआ है। और हाँ, ओरिजिनली एनिमे के साथ मुलाकात होने के बाद हमें बहुत कुछ पता चला है। जैसे कि अनलाइक कार्टून यहाँ पर जानरा वाइज बहुत सारे एनिमे होते हैं। जैसे कि अगर शोनेन की बात करें तो नरूटो, रोमांटिक कॉमेडी की बात करें तो ओरेगाइरू, एची हारेम की बात करें तो हाई स्कूल डीएक्सडी वगैरह वगैरह। और हमें साथ ही साथ एनिमे के और भी बहुत सारे एस्पेक्ट्स के बारे में भी जानने को मिला है। एनिमे सिर्फ जापान नहीं, एनिमे बहुत सारे अलग-अलग देश, अलग-अलग कल्चर के ऊपर बनाया जाता है और ये हम सभी को पता है। लेकिन मेरा एक इंडियन एनिमे यूट्यूबर और आप लोगों का इंडियन एनिमे फैंस होने के नाते हम सबके दिमाग में हमेशा एक सवाल तो आता ही होगा कि अलग-अलग कल्चर, अलग-अलग देशों के ऊपर एनिमे बनाया जा रहा है, तो क्या इंडिया के ऊपर भी कोई एनिमे है? अगर ये सवाल भी आप अपने फेलो इंडियन एनिमे फैन दोस्त को पूछेंगे तो वो लोग जवाब में कहेंगे कि है ना, JoJo's Bizarre Adventure, Code Geass, Arslan Senki, इन सारे एनिमेज में तो इंडियन रेफरेंस भरे पड़े हैं। हाँ, मैं मानता हूँ कि रेफरेंसेस भरे पड़े हैं। JoJo's Bizarre Adventure, Code Geass में इंडियन कैरेक्टर्स और रेफरेंसेस है, और साथ ही साथ अरसलान सेंकी में तो और भी ज्यादा कैरेक्टर्स और रेफरेंसेस है। लेकिन मेरा मतलब ये नहीं था। मैं कहना चाहता हूँ कुछ ऐसे एनिमेस के बारे में जो टोटली इंडिया के ऊपर बनाया गया हो, मतलब कि एनिमे का कल्चर से शुरू करके मेन बेस ही इंडिया हो। तो ये सुन के तो आप लोगों को भी लग रहा होगा कि ऐसा एनिमे क्या सच में है? तो जी हाँ गाइज, मैं कहूँगा कि ऐसा एनिमे है, लेकिन बहुत कम है, मतलब कुछ ज्यादा ही कम। तो टोटली इंडिया के ऊपर बनाया गया हुआ 3 एनिमे है और उनके बारे में ही मैं आज बात करने जा रहा हूँ। और मैं फिर से एक बार बता देना चाहता हूँ कि ये लिस्ट है टोटली इंडिया के ऊपर बनाया गया हुआ एनिमे के बारे में, इसलिए फिर से comment में आके आउटरेजियसली ये मत कहना कि तुमने ये नहीं कहा वो नहीं कहा, क्योंकि मैंने जितना दूर research किया है मुझे बस ये 3 एनिमे ही मिला है। और अगर आप लोगों को ऐसा कोई और एनिमे के बारे में पता है तो फिर वो हमें नॉर्मली comment में बता सकते हो। तो पहला एनिमे जो है इसके बारे में आप सबको पता है और हम सब ने ये बचपन में टीवी में देखा भी है, और इस एनिमे का नाम है Prince of Light the Legend of Ramayana, या फिर जापानीज में रामायणा रामा ओजी देनसेत्सु। तो एंशिएंट एपिक रामायणा के बारे में किसको नहीं पता? एक इंडियन होने के नाते आपको तो ये पता ही होगा, इसलिए मुझे नहीं लगता कि मुझे डिटेल्स में कुछ बताना पड़ेगा। और अगर आपको नहीं पता तो आप प्रॉब्लम में हो, बस यही कहना चाहता हूँ। तो ये एनिमे इंडिया में रिलीज हुआ था 1992 को, और उसके बाद किड्स चैनल में भी ये एनिमे बहुत बार दिखाया गया है। लेकिन रामायणा होने के बावजूद भी इसे कभी भी इंडिया में एक थिएटर लॉन्च नहीं मिला।
और साथ ही साथ कार्टून नेटवर्क में दिखाने के बाद ये अब तो बैन भी हो गया है। तो अगर आपके दिमाग में कभी भी सवाल आए कि बैन क्यों हुआ या फिर थिएटर में लॉन्च क्यों नहीं हुआ, तो फिर आप मुझे कह सकते हो, मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। लिस्ट में दूसरा एनिमे है बुद्धा द ग्रेट डिपार्चर। तो ये एनिमे भी एक मूवी है और इसे भी इंडिया के माइथोलॉजी यानी कि एंशिएंट टाइम्स के ऊपर बनाया गया है और इस एनिमे को बनाया गया है गौतम बुद्धा के कहानी के ऊपर। तो आप लोग जो इतिहास पढ़ते हो या फिर आर्ट्स के स्टूडेंट हो, उन लोगों को तो गौतम बुद्धा के बारे में बहुत अच्छे से पता होगा। और इस एनिमे मूवी में गौतम बुद्धा के ज़िंदगी के शुरुआती हिस्से को दिखाया गया है। बुरी बात यह है कि एक इंडियन प्रेमिस रहने के बावजूद भी ये मूवी कभी भी इंडिया में रिलीज नहीं हुआ। और सच कहे तो ये मूवी उतना खास अच्छा भी नहीं है। मतलब सोचिए गाइस, एक लड़का एक लक्ष्य को हासिल करना चाहता है। इस स्टोरी के ऊपर अगर कोई एनिमे बनाया जाए तो फिर वो एनिमे होता है शोनेन एनिमे। और आप लोगों को तो पता ही है, जिन्होंने नारुतो ब्लैक क्लोवर देखा है, एनिमे हमेशा स्क्रिप्टेड होता है और ऑथर को पता होता है कि आगे जाके क्या करने से एनिमे और भी बेहतर हो सकता है। इसलिए शोनेन अगर एक अनरियलिस्टिक क्लीशे प्लॉट के ऊपर भी बनाया जाए तो भी वो बेहतर होगा। लेकिन अगर गौतम बुद्धा जैसा एक रियल लाइफ स्टोरी को एनिमे में रिप्रेजेंट किया जाए तो स्टोरी कितना बोरिंग और प्लेन होगा। और हाँ, ये मूवी भी एक प्लेन और बोरिंग एनिमे मूवी है, लेकिन गाइस देखिए, है तो माइथोलॉजी के ऊपर ही ना। और सबसे बड़ी बात, प्रेमिस है इंडिया, इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेक कीजिए। और हमारे लिस्ट में जो तीसरा एनिमे है वो है इस बुद्ध एनिमे का ही एक सीक्वल, और उस एनिमे मूवी का नाम है Buddha two the endless journey. तो जैसा कि मैंने लास्ट पॉइंट में ही कहा कि ऐसे एनिमे ज़्यादा प्रॉमिसिंग नहीं होता, लेकिन क्योंकि प्रेमिस इंडियन है इसलिए आपको एक बार ज़रूर चेक करना चाहिए। तो गाइस यही था तीन टोटली इंडिया के ऊपर बनाया गया हुआ एनिमे। तो जैसा कि मैंने पहले कहा कि अगर आपको इसके सिवाय भी कोई और एनिमे के बारे में पता है जो कि टोटली इंडिया के ऊपर बनाया गया है तो वो आप हमें comment में बता सकते हो। और इनमें से कौन सा मूवी आप देखने के लिए बेताब है ये हमें comment में बता दीजिए। मुझे पता है आप लोगों को कोई भी इंटरेस्टिंग नहीं लगेगा और देखेंगे भी नहीं। ऐसे तरह तरह के videos के लिए हमें सपोर्ट करते रहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।